एकांकी सूखी डाली, नाट्यकार, उपेंद्रनात अश्क, परेश का चरित्रचित्रण परेश डादा मूलराज का पोता है और इंदू का भाई है, वह नायब तहसीलदार है, उसका विवाह लाहोर के एक प्रतिष्ठिक परिवार की सूशिक्षित करन्या बेला से हुआ है, परेश जानता है कि बेला उसके परिवार को और उनके रहन सहन और तौर तरीके को पसंद नहीं करती, वह उसे समझाने का प्रयास करता है, लेकिन असफल होता है, अपना सा मूँ लेकर वह दादा जी के पास बाग वाले मकान में प्रिथक ग्रहस्थी की बात करता है, वह दादा जी का संपान करता है, और उनसे ये बात कहते हुए लजजित महसूस करता है, वह बे अभी वह अपनी पत्नी को समझ नहीं पाता नजाने तुम क्या चाहती हो परेश के पात्रद्वारा उपेंद्रनात अश्क जी ने हर उस युवा की मनोव्यथा बताई है जिसकी नई शादी हुई है और वह अपनी पत्नी और परिवार के बीच संतुलन बनाने की कोशिश करत रहा है धन्यवाद